हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, आज मैं आप सबके लिए एक नया पाठ लाई हूँ, नीति सुधा। दोहे कबीर। बोली एक अमोल है, जो कोई बोले जानी, हिये तराजू तौल के तब मुख बाहर आनी। इन पंक्तियों में कबीर जी कह रहे हैं कि जो भाषा हम बोलते हैं, जो भी शब्द हम अपने मुख से निकालते हैं, वे अमूल्य हैं। उन्हें हमें सोच समझ कर बोलना चाहिए, क्योंकि वे हमारे ऊपर प्रभाव डालते हैं, हमारे चरित्र के ऊपर प्रभाव डालते हैं। अर्थात हमें वे सोच समझ कर बोलने चाहिए। बुरे शब्द बोलने पर बुरा प्रभाव पड़ता है, अच्छे शब्द बोलने पर अच्छा प्रभाव पड़ता है। दुर्लभ मानुष जन्म है, देह न बारंबार, तरुवर ज्यों पत्ती झड़े, बहुरी न लागे डार। अर्थात कबीर जी कह रहे हैं, ये मानुष जन्म, ये मनुष्य योनि हमें सैकड़ों योनियों के बाद मिलती है। यह बहुत कठिनाई से हमें मिलती है। जिस प्रकार पत्तों को झड़ जाने के बाद, पेड़ों से पत्तों के झड़ जाने के बाद वे पत्ते दोबारा उस पेड़ पर नहीं लग सकते, उसी प्रकार बार बार हमें ये मनुष्य योनि मिल जाए यह संभव नहीं। वृक्ष कभू नहीं फल भके, नदी न संचय नीर, परमार्थ के कारणे साधुन धरा शरीर। जिस प्रकार वृक्ष अपने फलों का भक्षण नहीं करता, वे अपने फलों को नहीं खाता, जिस प्रकार नदी अपने जल का संचय नहीं करती, उसी प्रकार साधु संत अपने ज्ञान का उपयोग अपने लिए ना करके दूसरों के लिए करते हैं। रहीम जी, रहीमन वे नर मरी चुके, जे कहूँ मांगन जाही, उनते पहले वे मुए, जिन मुख निकसत नाही। रहीम जी इन पंक्तियों में कहते हैं कि वे मानव मर चुके हैं, वे जीवित नहीं हैं, जो भिक्षा मांगते हैं, जो भीख मांग के खाते हैं, परंतु उनसे पहले, उन मानव से पहले वे मानव मर चुके हैं जिनके मुख से नहीं निकलता है। रूठे सुजन मनाइए, जो रूठे सौ बार, रहीमन फिर फिर पोइए, टूटे मुक्ता हार।
इन पंक्तियों में रहीम जी कहते हैं, अपने रूठे हुए संबंधों को मनाइए, चाहे उन्हें सौ बार मनाना पड़े, परंतु मनाइए। जिस प्रकार मोतियों की माला टूट जाने पर हम उसे बार बार पिरोते हैं और बार बार माला बनाते हैं, उसी प्रकार हमें अपने संबंधों को भी बनाए रखना चाहिए, चाहे कितना ही कठोर परिश्रम करना पड़े। रहीमन देखी बड़ेन को लघु न दीजे डारी, जहाँ काम आवे सुई कहाँ करे तलवारी। रहीम जी इन पंक्तियों में कहते हैं, बड़ा देखकर बहुत खुश नहीं होना चाहिए और छोटा देखकर उसे फेंक देना नहीं चाहिए, क्योंकि जहाँ एक छोटी सी सुई काम आ सकती है वहाँ तलवार काम नहीं कर सकती। जैसे एक माला को पिरोने के लिए एक सुई की आवश्यकता होती है, तलवार की नहीं। बिहारी कोटि जतन को करो, परे न प्रकृति ही बीच, नल बल जल ऊंचे चढ़े, अंत नीच को नीच। यहाँ बिहारी जी कहते हैं कि मनुष्य की प्रकृति में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। जैसे नल में जब जल आता है तो नल अपने बल से जल को ऊपर तो खींच लेता है, किंतु उसकी प्रकृति के अनुरूप वो बहता नीचे की ओर ही है। समय समय सुंदर सबे, रूप कुरूप न होई, मन की रुचि जेति जिते, तीत तेति रुचि होई। अर्थात बिहारी जी इन पंक्तियों में कह रहे हैं कि मन की रुचि, मन जब कोई चीज़ सुंदर देखता है तो सुंदर मान लेता है, जब किसी चीज़ को कुरूप देखता है तो कुरूप मान लेता है। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि कोई चीज़ सुंदर या कुरूप वो स्वयं नहीं होती, वो हमारे मन की स्थिति, हमारे देखने के ऊपर निर्भर करता है कि हम उसको किस प्रकार मानते हैं। बढ़त बढ़त संपत्ति सलिल, मन सरोज बढ़ी जाई, घटत घटत फिर न घटे, बरु समूल कुम्हिलाई। बिहारी जी इन पंक्तियों में कहते हैं, जिस प्रकार संपत्ति रूपी पानी जैसे जैसे बढ़ता जाता है, वैसे वैसे मन रूपी सरोज फैलता जाता है। अर्थात मन की इच्छाएं एवं प्रलोभन में वृद्धि होती जाती है। लेकिन संपत्ति रूपी पानी जैसे जैसे घटता है, वैसे वैसे मन रूपी कमल संकुचित नहीं होता, बल्कि मुरझा जाता है। इसलिए मन की इच्छाओं को काबू में रखना चाहिए, नहीं तो मानव जीवन में आनंद की क्षति हो जाती है। कुंडलियाँ। गिरधर, बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए। काम बिगारे आपनो जग में होत हसाए। जग में होत हसाए चित्त में चैन न आवे। खान पान सम्मान राग रंग मन ही न भावे। कह गिरधर कविराय दुख कटु टरत न टारे। खटकत है जिया माही कियो जो बिना विचारे। गिरधर जी इन पंक्तियों में बता रहे हैं कि जब भी हम कोई कार्य करें उसे सोच विचार के करें, क्योंकि यदि एक बार हमने कोई गलत काम कर दिया तो हमारे पास सिर्फ पछताने के अलावा कुछ नहीं बचेगा। यही नहीं, जग में जग हसाई होगी, सभी काम बिगड़ जाएंगे, मन का चैन बिखर जाएगा, खाने में, पीने में, पहनने में मन नहीं लगेगा, किसी काम में मन नहीं लगेगा। वह दुख कम नहीं हो पाता जिसमें सम्मान घट जाता है। सेवैयां। रसखान, या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहू पुर को तजी डारो। आठों सिद्धि नवो निधि को सुख नंद की गाय चराई बिसारो। रस खानी कबो इन आखिन सो ब्रज के वन बाग तड़ाग निहारो। कौटिक हो कल धौत के धाम करील के कुंज ऊपर वारो। रसखान जी इन पंक्तियों में कह रहे हैं कि वे श्री कृष्ण जी की लाठी और कंबल पर अपने राजपाट सभी को त्याग सकते हैं, अपनी आठों सिद्धियों और नौ निधियों के सुख को त्याग सकते हैं यदि उन्हें नंद की गाय चराने का मौका मिले। रसखान जी कहते हैं, पता नहीं कब मुझे ब्रज के वन, बाग और नदियों को देखने का मौका मिलेगा, कब मेरी आंखें वो सुख पाएंगी।
मैं उन पंछियों का करल यानी गुंजन कब सुन सकूँगा। धूरी भरे अति शोभित श्याम जू, तैसी बनी सिर सुंदर चोटी। खेलत खात फिरे अंगना पग पैंजनी बाजती पीरी कचौठी। वा छवि को रसखानी विलोकत, वारत काम कला निधि कोटि। काग के भाग बड़े सजनी, हरि हाथ सो ले गयो माखन रोटी। इन पंक्तियों में रसखान जी कह रहे हैं, श्री कृष्ण कितने सुंदर लग रहे हैं। छोटी सी चोटी उनके सिर पर है, खेल रहे हैं आँगन में, पैरों में पाजेब बज रही है, पीला सा लंगोट पहना हुआ है और पूरे आँगन में वो खेल रहे हैं। उनकी छवि इतनी मनमोहक है कि मैं उस पर सब कुछ न्योछावर कर दूँ। वो काग यानी वो कौवा कितना भाग्यशाली है जो उनके हाथ से माखन वाली रोटी लेकर चला जाता है। उन्हें श्री कृष्ण का आशीर्वाद मिल जाता है। द्रौपदी ओ गनिका गज गीध, अजामिल सो कियो सो न निहारो। गौतम गहनी कैसे तरी, प्रहलाद को कैसे हरियो दुख भारो। काहे को सोच करे रसखानी, कहा करी है रविनंद विचारो। ताखन जाखन रखिए, माखन चाखन हारो सो राखन हारो। रसखान जी कह रहे हैं किस प्रकार श्री कृष्ण ने द्रौपदी का मान रखा, किस प्रकार प्रहलाद के दुखों को हर लिया। रसखान जी कहते हैं श्री कृष्ण का स्मरण ही दुख तकलीफों को दूर भगा देता है, तन से मन से कष्टों को हर लेता है। तो श्री कृष्ण हमारे जीवन में जब हम धारण कर लेते हैं तो हम सब कुछ, सब कष्टों से दूर हो जाते हैं। तो देखा बच्चों, किस प्रकार इस पाठ में हमने अपने देश के प्रमुख अलग-अलग कवियों को, उनके छंदों को, उनके दोहों को पढ़ा और जाना। आशा करती हूँ आप सबको यह पाठ पसंद आया होगा। आप इसे स्वयं भी पढ़ें और अभ्यास भी करें।